उन उन भोगों की कामना दुआरा जिनका ग्यान राजा चुका है वि अपने सभाव से प्रेरित होकर उस उस नियम को धार्ण करके अन्य देवताओं विर्मा विश्णों महें इसको भजते हैं अर्थात पूजते हैं 21 में जो जो सकाम भग्त जिस जिस देवता के सरूप को सर्धा से पूजना चाता है उस भग्त की सर्धा को मैं उसी देवता के परती सथिर करता हूँ 22 में वह पुरुष वह व्यक्ति उस सर्धा से युक्त होकर उस देवता का पूजन करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विद्धान किये हुए उन इच्छित वोगों को नी संधे प्राप्त करता है अब आगे 23 में सपर्ष्ट कर लिया परंतु उन अलप बुधी वालों का मंद बुधी वालों का बुधी हीनों का वे फल नासवान है देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं मत भगत यह नड़ाजिया चाहे जैसे भी भजे अंत में नहीं मेरा भगत मुझको ही प्राप्त होते हैं अपने अत्माँ आप को दिखाते हैं अज्जाय नमबर नो का सलोक 20 से ले करते हैं इस तक नो का यो बीस है तीनो वेदों में यजुरवेद, रगवेद और स्यामवेद अथरवेद जो है वो वो अलग से है वो सिरिष्टित अतना का जादा गयाना है इन तीनो वेदों में विद्धान किये वे रगवेद, यजुरवेद और स्यामवेद ये भग्ती के सतर के वेद हैं इन तिनों वेदों में विधान किये वे सकाम कर्म करने वाले सोमरस पीने वाले पाप रहित पूरस मुझ्झ को यगों द्वारा पूझ कर स्वरग की प्राप्ति चाहते हैं वे अपने पुन्यों के फल रूप सुर्ग लोग को प्राप्त होकर श्वरग में दिव देवताओं के भोगों को भोगते हैं 21 में देखना क्या कहा है अब वे ये 21 है वे उस विशाल सुर्ग लोग को भोग कर पुन्य अक्सीन होने पर मर्थू लोग को प्राप्त होते हैं अर्थात पुन्यों के अपर भाव से सुरुख जाते हैं और पुनक्षिन होने पर मर्थू लोग में आते हैं अब बाइस में क्या कहा है जो अनन्य प्रेमी भगत्तन मुझ परमेश्वर को नरंतर चंतर करते हुए निसकाम भाव से बजते हैं उन नरंतर नित नरंतर मेरा चंतर करने वाले पुरसों के योग अक्से मैं स्वम वहम करता हूँ अर्थियाई समय कमाल कर दिया है हे अर्जुन यद्पी सर्दा से युक्त सकाम भगत है सकाम नहीं ये जो भगत हैं जो परवरनित की हैं जो अन्य देवताओं को पूजते हैं वे भी मुझको ही पूजते हैं अर्थात करने अबाव ये है कि वो भगवान की पूजा मान करे वो भगवान की बगती ही कर रहे हैं किन्तु उनका वह पूजन एविधी पूरवक अर्थात अग्यान पूरवक है आगे पत्तिस में कहा कि देवताओं को पूजने वाले देवताओं को पूजने वाले मुझे को प्राफ्त होते है अपने अत्मों ये देखना और यहां फिर आईएगा कि उन अलब बुधी वालों का है अरदुन ये अनों में धाय के तेईस में कहा है ये अरदुन ये दिपी सर्दा से यो को जो सकाम भगता है तो दूसरे देवताओं को पूझते है वे भी मुझको ही पूझते है कि उनका वैपूजन एविधी पुरुवक अग्यान पुरुवक है सास्तर विरुद है अरपुन ये अत्माओ सोड में धैके तेईस में सलोक में सपस्ट किया है तेईस में सलोक है जो सास्तर विरुदी को ट्याग कर अपनी इच्छा से मनमाना आशन करता है वहे ने सिध्धी को प्राप्त होता है ने प्रमगती को औरने सुक को ही चोबिस में कहा कि इस से तेरे लिए कर्टयों रोय कर्टयों की वस्था में सास्तर ही परमान है ऐसा जान कर तू सास्तर विरुदी से नियत कर्म ही करने योग है यानि और नहीं करनी चीए अब देखो सतर में में क्या पूछा है तोड़ पाड़ रहा गीता जी चमा करम वाइज ग्यान है तर्टिवाइज पर्थम मंतर में अरुदुन ने पूछा हे करसन चोब मुनस सास्तर विदी को ट्याकर सर्दा से योगत देव आधी का पूजन करते है यानि अन्य देवताओं की पूजा करते है सास्तर विदी ट ताकर को जो करते हैं वो किस सथीठी के लोग हैं आप देखो इस सतर में जाए के पांचमें सलोक में कहा है वे जो मनुसे सास्तर विद्धी से रही थे केवल मन कल्पित घोर तब को तपते हैं मनमानी जो साध ना करते हैं दम और एंकार से युक्त काम ना आ सकती और बल्स के अभिमान से युक्त हैं वो किसे बताए हैं सरीर रूप से सतीत भूत समुदाय को और अंत कर्ण में सतीत मुझ परमात्मा को भी अब करस करने वाले हैं दुखी करने वाले हैं उन अग्यानियों को असुर सभाव के जान अपने अत्माओं अब ये कती गीता जी का निसकरस और गीता जी साथमे अध्याय के पर्त्व 21 में काँ कि इस आग्यान बताउंगा provincia को इसके जानने के बाद की कच भो जानना से इस नहीं रहता हैं अब देखिये फिर गीता जी अध्याय नंबर साथमाँ सब्स MAY अध्याय है एप आए अनने प्रेम से मुझमस आसक्त लगा हुआ जिस परकार से संपूर्ण विभूत बल एसुरिया दिगुनो से युग सब के आतम रूफ मुझको संसे रहीत जानेगा उसको सुन मैं तेरे लिए दूसरा इस विज्ञान सही तत्व ज्ञान को पूर्णते कहूंगा जिसको जानकर संसार मैं फिर कुछ भी जानने योग से नहीं रह जाता पुने आतमाओं ये कहा करते के ब्रमा विशनों महिस अजरो अमर हैं इनका कोई माता पिता नहीं है येही सब कुछ हैं सर्वेशवा हैं और पुने अओ्छोरा हैं सब अंदरे दिखत के तो नेन चिसम इनका फेरया मोतिया बंदरे अप्रमात्मा का करती है तुमने विद्वान दिखाई दे हैं ये गच्छामी गच्छामी करके मुरह बुना रहे तुमने ये संस्कर्ट के गयाता इन कैखे का भी ना वेरा इस वेदों के और गीता के बारे में इनका तो अग्यान रुपी मोतिया बंद है इन रिशी वहरिसियों के आपने पूरा इतिहास देख लिया आज सतियों के ब्रामन्यों के वेद के विद्वान थे दुर्गा की पूजा करें आलिया ओडिन की विदूता का और बगवान कहा करते है मन मानक लेर समंदरे मुर्जीवा नगसीपन सायरे वो नर्मल अनद कंदरे मन मानक लेर समंदरे मुर्जीवा नगसीपन सायरे वो नर्मल अनद कंदरे मन मानक लेर समंदरे मुर्जीवा नगसीपन सायरे वो नर्मल अनद कंदरे मुत्ती मुक्ता दर्सत नाही योजग है सब अंदरे मुती मुक्ता दर्सत नाहीं यो जग है सब अंदरे दिखत के तो नेन चसम इनक फिरा मोतिया बंदरे दिखत के तो नेन चसम इनक फिरा मोतिया बंदरे जिसका सफेद मोतिया हो जाना उसकी आखतकती सवस्त दिखाई देती है पर उसने दीखतकती नहीं ऐसे ये विद्वान महर सीक्वावं थे इनको कैखे का पता नहीं था वे दोर गीता और पुरानों के बारे में गीता जी का सारान सुनाया करते और जोन तू क्या लाया था तो तेरा क्या जाता है आत्मा तो अमर है तो सोक ना करे यो टट्टू सारान स्था यो सारान स्था यी वाव है गीता जी का नर नारायन देही पाक है जै कट्याना जम का फंद्रे पर मात्मा कहते हैं बगवान अपने जैसा रूप दे रहा था तुमें और ऐसा सुन्दर स्रीद कुछ तेगदे सुवर देखो इनकी क्या दुरुकती है और इस रीद को पाकर भी जै कट्याना काल का फंद्रे यानि काल का जाल से मुक्तनी हुए तो कहते हैं नर नारायन देही पाक है जै कट्याना जम का फंद्रे रतन अमोली दरसत नाही द्यक्कार है वाकी जन्दरे कट्याना द्यक्कार है मनुस जीवन को जो मनुस दनमपा का भी परमात्मा की प्राप्ती नहीं हुई और काल का जाल से नहीं छुटकारा हुआ पूरन बरहम रटे अविनासी यानि पूरन परमात्मा की जो भक्ती करते हैं अपने विशेमा पर बता रहे हैं आपका इस कलियोग में इस बीचली पीढ़ी में मानो शरीर है और आप सिक्सित हो नहीं हमारे दजदे पड़ दजदे पिता जी और स्वाद पीढ़ी थी ता हमने पता कोई सिक्सित नहीं था और सिक्सित की कती जुरूरत नहीं थी वो बड़े चैन से रहा करते थे बेई माना कती नहीं था ये सिक्सित हो करता हम इतने कती गिर गया सतर मारा लेकिन इस सिक्सित का देना जरूरी था परमात्माने क्योंकि इस सिक्सित से आज हम भगवान पैचान रहेंगे इस अक्सर ग्यान से नहीं तो इस सिक्सित की कत्याव सक्ता नहीं थी मुनुस जी उनका टाइम पाज करना है चैक कोठी में कर ले और चैक जोफडी में कर ले पुनात्मा ये रह महताता का आज आज आपके उपर कि आप बच्चा छोटे से लेकर बड़े तक बालक बुजरक बेटी बहाई बहन ये सब याज़क सरग्यान युक्त हैं सद्गरंथ हमारे पास हैं और पैचान का भगवान को फिर बगती कठी नहीं है ये तनाडियन बढ़ा रहा खीती को दूना तप़ को खड़ा होगा तप़ को उटा तप़ हमने सोचा करते हैं मारवस की बात को नहीं हम नहीं कर सकते हैं इस कठीन काम को को कि हम तो बाल बच्चे दार हैं और परमात्मा ने बताया कि परवत डूंगर मत चड़ो बस्ती त सत नाम तो वगवान याद दिलाते हैं अमर करूं सत लोक पठाऊं तातें बंदी छोड कहाऊं बंदी छोड हमारा नामम अजर अमर है अस्तिर ठामम जो हम कहें करें जो कोई मन धारें जो से देखें और लक्षन योग लखाऊं यो नर्गुन बहुर दरहनी बेखें कहतें जो हम कहें ऐसे कर लेगा फिर उसका पुनर जनम नहीं होगा बोलो सत गुर्दे परम पिता प्रमात्मा पूर्ण बिरम सर्वै सिर्ष्टी रचनहार कुल मालिक कबीर परमेश्वर जी की असीम करपा से ये चंद पुन्यात्मा सत संग सुरने के लिए पहुंच पाई सकल पदारत है जगमाही और करम ही ननर पावे नाही परमात्मा पूर्ण बिरम सारी सिर्ष्टी रचनहार कबीर देव जी ये हम सभी आत्माओं के एक मातर मालिक हैं ये हमारे अपने हैं अपनों का दुख अपने को ही होता है ये काल जिसको हम अपना मालिक मानते हैं क्योंकि हम अपने करमों के कारण अपनी गलती के कारण इस काल के प्राधीन हो गए अब ये जैसे भी चाहता है वैसे हमारे नाच नचा रहा है वैसे हमें कष्ट दे रहा है और उसको कष्ट देने का अधिस से ये भी है कि वो हमें जितना दुखी करेगा उतना ही हमारे पिता को कष्ट होगा इस निकमी आत्मा ने स्वें वहां गलती की थी एक पैर पे खड़ा होके इसने सत्तर युकतब पे